नमस्कार दोस्तों, NIOS के Community Health Training Program में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आप जानते हैं कि Community Health Training Program में तीन विषय हैं, विषय वन, विषय टू, विषय थ्री। विषय थ्री जिसका कोड संख्या है फोर फाइव वन, जिसमें रोगों से बचाव, उनका प्रबंधन आपातकालीन स्थिति में, इस पर हम बातचीत कर रहे हैं। और इस के अंतर्गत जो आपकी यूनिट नंबर, अ, तीन है, क्योंकि पहली यूनिट आपने पढ़ी जिसमें कम्युनिकेबल डिजीजेस फर्स्ट पार्ट था, सेकंड में कम्युनिकेबल डिजीजेस पार्ट टू यानी सेकंड पार्ट था वो, और वो दोनों आप पढ़ चुके हैं कि किस प्रकार कम्युनिके-, कम्युनिकेबल जो डिजीजेस हैं उनका संचार होता है, कौन-कौन सी वो डिजीज़ हैं और कैसे उनसे बचाव हो सकता है, कैसे उनसे निपटा जा सकता है और आपातकालीन स्थितियों में एक स्वास्थ्य कार्यकर्ता को क्या करना चाहिए। तो स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को ये सब जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहली बात यह है कि उनको ये जानना ज़रूरी है कि कौन-कौन सी वो डिजीज़ हैं जो कम्युनिकेबल डिजीज़ हैं और कौन सी वो डिजीज़ हैं जो नॉन कम्युनिकेबल हैं। तो जैसा कि आप नाम से भी समझ रहे होंगे, कम्युनिकेबल डिजीज़ वो डिजीज़ हैं जो किसी भी पेशेंट के संपर्क में आते ही इन्फेक्शन हो जाता है। वो वायरस जनित हो सकता है, वह बैक्टीरिया से संबंधित भी हो सकता है। रोग से संबंधित जो कीटाणु हैं वो जब एक जो रोगी है उससे स्वस्थ जो व्यक्ति है उसमें आ जाते हैं तो वो आपका कम्युनिकेबल डिजीज़ के अंतर्गत आता है। तो और नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ में ये वो बीमारियां हैं जिसमें कोई टचिंग से या किसी संपर्क में आने से इस तरह की कोई बीमारी नहीं होती। लाइफ स्टाइल डिजीज़ खासतौर से नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ कही जा सकती हैं। आज हम खासतौर से जो चर्चा करने जा रहे हैं, आपका जो यूनिट संख्या है थ्री, जिसमें रोगों से बचाव और रोकथाम, इस पर हम बातचीत करेंगे। रोगों से बचाव एवं रोकथाम, ये आपकी यूनिट तीन है। और हम आपको बताएं कि, अ, आप अपना जो ये बुक है आपकी यूनिट, ये इसमें तीन है, जो आपका थर्ड नंबर की जो बुक है Community Health Training Program की, तो इसमें यदि आप देखें तो आपका तीसरा यूनिट में रोगों से बचाव और रोकथाम की बात कही गई है, जिसमें आप जानते ही हैं सीधा-सीधा बताया गया है कि हम रोगों से पीड़ित हों, उनसे समस्या में घिरें, हमें परेशानी हो, कष्ट हो, क्योंकि पेशेंट को बड़ा कष्ट होता है, तो उससे पहले ही बचाव यदि कर लिया जाए और रोग हो गया है तो उसकी रोकथाम कैसे करें, इस पर हम चर्चा करेंगे। और इस यूनिट में आपको हम बता दें कि हमारे साथ विशेषज्ञ के रूप में डॉक्टर रजनी दुबे हैं, आयुर्वेदिक फिजिशियन। मैं उनका स्टूडियो में स्वागत करता हूं। बहुत बहुत स्वागत है आपका, नमस्कार।
नमस्कार।
डॉक्टर रजनी जी, आपको इन संबंधित जो रोग हैं उनसे बचाव कैसे किया जा सकता है, क्योंकि पेशेंट को सबसे पहले पेशेंट बनने से पहले यदि स्वस्थ रहते हुए रोगों से बचाव कर लिया जाए तो इससे अच्छी बात और कोई हो ही नहीं सकती। यदि कहीं रोगों से आप घिर गए हैं तो उनसे रोकथाम कैसे की जाए, ये भी हमें आना चाहिए, इस पर हम चर्चा करेंगे। तो डॉक्टर रजनी जी, सबसे पहले आपका एक बार और स्वागत करते हुए जो हमारे कम्युनिटी हेल्थ वर्कर्स जो हैं उनको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि जो कम्युनिकेबल और नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ हैं उनका एक बार हम थोड़ा सा परिचय दे दें कि कौन-कौन से वो रोग हैं।
जैसे कि आपने कहा communicable and non communicable disease. Communicable means जो कम्युनिकेट करते हैं, मतलब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक जाते हैं, वो कम्युनिकेबल डिजीज़ होते हैं। और ये usually virus, bacteria, fungus, parasites इन सबसे होते हैं। और जो इसके सहायक कारक हैं, अशिक्षा, मतलब अगर आप इलिटरेट हैं तो आप नहीं समझ पाएंगे कि जो हाइजीन है उसका क्या इम्पोर्टेंस होती है। आप गंदगी में रहते हैं तो आप इनसे इन ये रोग आपको हो सकते हैं। सघन आबादी, मतलब जो एरिया बहुत थिकली पॉपुलेटेड है, जहाँ बहुत सारे लोग रहते हैं और एक दूसरे के टच में बहुत ज़्यादा रहते हैं। गरीबी या जहाँ चिकित्सा सुविधाओं का अभाव है, अगर आपको रोग हो भी गया है तो आप उस पेशेंट को अलग से नहीं रखते हैं, सबके साथ ही रखते हैं, क्योंकि आपके पास चिकित्सा सुविधाओं का अभाव है, आप जल्दी से उसको कहीं भी चिकित्सा केंद्र पर नहीं ले जा पा रहे हैं, तो तब तक उसके साथ के जो लोग हैं वो भी इन्फेक्टेड हो जाते हैं।
तो रोगों की उत्पत्ति के मूल कारण की हम बात कर रहे थे और रोगों की उत्पत्ति के दो मूल कारण खास तौर से हैं, जिसमें हम कह सकते हैं कि virus, bacteria, fungi, parasites, इनकी वजह से भी ये होते हैं, ठीक है।
bacteria, fungi, parasites, ये कम्युनिकेबल डिजीज़ होते हैं और कुछ इनके सहायक कारण हैं।
और बिल्कुल बिल्कुल वो सहायक कारण है, जैसे अशिक्षा है, गरीबी है, या गंदगी हो गई, साफ सफाई ठीक से नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल।
गंदगी हो गई, थिकली पॉपुले हाँ थिकली पॉपुलेटेड एरिया हो गया, और
आवासीय जो मतलब परिसर कॉलोनी जो होती हैं काफ़ी जो है ज़्यादा सघन होती हैं, बिल्कुल।
वो थिकली पॉपुलेटेड सघन होती हैं।
तो
कई बार ऐसा भी होता है कि चिकित्सा सुविधाओं का अभाव होने से भी वो जो डिजीज़ है वो बहुत जल्दी कम्युनिकेट करता है, जिसे कहते हैं फैलने लगता है बहुत तेज़ी से।
ये बिल्कुल। अच्छा, जो झोंपड़ियाँ हैं जहाँ पर पड़ी हुई हैं बहुत ज़्यादा, जिस तरह की मतलब वहाँ पॉपुलेशन है, वहाँ भी ये बहुत सारी समस्याएं इस तरह की आती हैं।
हम्म।
सपोज जैसे किसी व्यक्ति को मान लीजिए टीबी है तो टीबी का जो बैक्टीरिया है वो बहुत जल्दी वहाँ की जो पॉपुलेशन है उसको इन्फेक्टेड करता है।
क्योंकि वो एयरबॉर्न बैक्टीरिया होता है मतलब जैसे आपने खांसा, छींका तो वो सेकंड पर्सन को फटाक से अगर वो उसकी इम्यूनिटी बहुत लो है तो वो बहुत जल्दी ट्यूबरक्लोसिस से इन्फेक्टेड हो जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। तो रोगों की उत्पत्ति के ये जो मूल कारण है इसको जानना बहुत आवश्यक है।
बहुत ज़रूरी है।
तो ये हमने दो कारण बताए। इसके पश्चात यदि हम बात करें रोगों से बचाव एवं रोकथाम पर, तो यदि हम इसकी बात करते हैं तो सबसे पहले हम देखें कि जो उत्पत्ति के कारण हैं उस पर नियंत्रण कैसे किया जाए। तो रोगों की उत्पत्ति के जो कारण हैं मुख्य रूप से इसमें सक्रिय एक तो प्रतिरक्षण है, एक्टिव इम्यूनाइजेशन, Passive immunisation.
एक्टिव इम्यूनाइजेशन और second passive immunisation.
तो एक्टिव में तो आपका जैसे पोलियो है, टीबी है, टिटनेस है, कुकर खांसी है, डिप्थीरिया है, चिकन पॉक्स है, इन सबको जो है हम एक्टिव इम्यूनाइजेशन, हाँ
हम एक्टिव इम्यूनाइजेशन में लेते हैं क्योंकि बच्चों को पोलियो ड्रॉप भी पिलाई जाती है, डीपीटी का इंजेक्शन भी लगवाया जाता है, इवन डिप्थीरिया का, ये सारे जो हमारा इम्यूनाइजेशन शेड्यूल है उन सब के अंदर ये सारे के सारे रखे गए हैं और इन सब के इंजेक्शन्स लगते ही लगते हैं।
बिल्कुल। अच्छा, एक निष्क्रिय यदि हम प्रतिरक्षण की बात करें यानी पैसिव इम्यूनाइजेशन, हाँ, तो इसमें टिटनेस है या फिर रेबीज़ के एंटीटॉक्सिन तथा इम्यूनोग्लोबुलिन्स हैं तो
पैसिव इम्यूनाइजेशन को हम हाँ हीमोग्लोबिन और ऑक्सीटोसिन को हम बॉडी में इंसर्ट करते हैं एज ए पैसिव इम्यूनाइजेशन की तरह।
करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये दोनों चीज़ें हमें जाननी जो है बहुत ज़रूरी है और ख़ास तौर से जो हमारे हेल्थ वर्कर्स हैं, जब उनकी हाँ नॉलेज में ये सारी चीज़ें होंगी तो वो आसानी से बचाव कर पाएंगे।
बहुत ज़रूरी है, उनको पता होना चाहिए जो
अदरवाइज होता क्या है कि जो कम्युनिटी है वो उस कम्युनिटी में लोगों को पता ही नहीं होता कई बार कि आ, कैसे बीमारियों से बचा जा सकता है, और कई बार बहुत बड़ी भयंकर बीमारियां हो जाती हैं कम्युनिटी में और उनकी रोकथाम के लिए सरकार कई बार टीकाकरण का इंतजाम करती है, वैक्सीनेशन का इंतजाम करती है, तो वो हमारे हेल्थ वर्क को जो है पता होना।
हमें किस तरह से हाँ और अपने आप को इम्यूनाइज कराना क्यों ज़रूरी है, इंतज़ाम करती है, पता होना चाहिए। तब अगर वो, क्योंकि वो खुद अगर एजुकेटेड होगा तभी वो कम्युनिटी को एजुकेट कर सकेगा।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए वैसे तो डॉक्टर बनने के लिए जो बेसिक क्वालिफिकेशन रखी है टेन प्लस टू है, उसमें टेन प्लस टू के बाद में वो सीधा एम बी बी एस करते हैं या बी एम एस करते हैं। लेकिन कम्युनिटी हेल्थ वर्कर की जो entry level basic qualification है वो भी टेंथ पास है और उसका जो स्तर है इस प्रोग्राम का वो टेन प्लस टू के बराबर ही है।
बेसिक एजुकेशन रखिए, बराबर ही है,
बिल्कुल। तो ये सब चीज़ें तो उनको ख़ासतौर से पता ही होनी चाहिए।
पता ही होनी चाहिए।
और वैसे भी यदि वो कम्युनिटी में आसपास रहते हैं, डॉक्टर्स के संपर्क में रहते हैं, P H Cs, F R Us के संपर्क में रहते हैं, यानी प्राथमिक, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल उनके संपर्क में रहते हैं, तो उनको ये जानकारी रहती है।
प्राथमिक चिकित्सा केंद्र में के संपर्क में रहते हैं तो उनको ये सब हाँ इम्यूनाइजेशन शेड्यूल उन्हें पता होना चाहिए।
और सरकार जो है वो तरह तरह के जो हेल्थ प्रोग्राम्स हैं स्टेट के हैं, नेशनल हैं, दोनों ही तरह के प्रोग्राम्स को सरकार चलाती है।
वो चलाती रहती है।
तो उसमें ये हेल्थ वर्कर जो है बहुत बहुत मदद करते हैं उन।
हम्म, इनकी भूमिका बहुत ही इम्पोर्टेंट है वहाँ पर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो यदि हम नेक्स्ट बात करें कि जो हमारा नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल है, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
इम्यूनाइजेशन शेड्यूल
नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में चूँकि गवर्नमेंट इसको रन करती है और स्टेट गवर्नमेंट इसको फॉलो कराती है पीएचसीज़ के माध्यम से, और आशा वर्कर्स भी आजकल जो है बहुत बड़ी भूमिका इसमें प्ले कर रहे हैं।
सभी सरकारी चिकित्सा केंद्र में इम्यूनाइजेशन शेड्यूल अवेलेबल होता है, तो हेल्थ वर्कर्स को ये इम्यूनाइजेशन शेड्यूल पूरा पता होना चाहिए, जिससे कि वो बता सके कब कौन सा इंजेक्शन बच्चे को लगना है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये इम्यूनाइजेशन शेड्यूल उन्हें पता होना चाहिए
तो पता होना चाहिए और इसकी जानकारी जो है डिटेल में उनको होनी चाहिए कि कब कब वो शेड्यूल इस तरह का बनाया गया है। तो ये
कि जन्म, जैसे जन्म के समय उनको बीसीजी, ओपीवी और हेपेटाइटिस बी लगवाना है।
बिल्कुल। अच्छा, जन्म के समय बच्चे को जो अगर बीसीजी लग जाए, ओपीवी लग जाए तथा हेपेटाइटिस बी लग जाए, तो ये समझ लीजिए कि ये होने वाली जो बीमारियां हैं ये बहुत जल्दी से उसके पास नहीं आएंगी।
हेपेटाइटिस बी नहीं आएंगे।
अच्छा, इसी तरह से छठवें, दसवें तथा चौदहवें सप्ताह में,
दसवें और चौदहवें सप्ताह में डीपीटी, दसवें और चौदहवें सप्ताह
छठवें, दसवें तथा चौदहवें सप्ताह में डीपीटी तथा ओपीवी ये उसको लग जाने चाहिए बच्चे को।
ओपीवी, मतलब ये अगर ये वो रेगुलर लेगा तो एटलीस्ट पोलियो का जितना भी प्रॉब्लम इंडिया पूरी कोशिश कर रही है इरेडिकेट करने की पोलियो को, वो इसमें बहुत हेल्प करेगा कि ये जो पोलियो प्रॉब्लम है वो दूर हो सके।
बिल्कुल बिल्कुल जी, बिल्कुल हो गया। और नवे महीने में खसरा या एम एम आर यानी गलसुआ, खसरा तथा रुबेला, ये जो बीमारी होती है इसको रोकने के लिए ये एम एम आर है, तो ये जो है डोज ज़रूर होनी चाहिए।
और रुबेला, हम्म, हम्म,
और साथ में विटामिन ए का भी डोज उसको मिलना चाहिए नवे महीने में।
क्योंकि विटामिन, हाँ, विटामिन ए इसलिए भी मिलना चाहिए कि विटामिन ए जो है आईज़ के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है।
बिल्कुल जी,
कई बार बच्चों को रतौंधी, नाइट ब्लाइंडनेस, ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम आ सकती है, तो विटामिन ए डेफिशिएंसी के उनको इसीलिए विटामिन ए की डोज भी दी जाती
विटामिन ए बहुत ज़रूरी है वास्तव में और इनको जो है होना चाहिए। अच्छा, इसके बाद यदि हम देखें तो पाँच और छठे वर्ष में एक उसे डीटी की डोज लग जानी चाहिए।
है। डिप्थीरिया एंड टिटनेस की डोज लगती है।
बिल्कुल
फिर 10 से 16 वर्ष में टीटी। यूजुअली मैंने देखा है, मैं क्लिनिक पे भी देखती हूँ कि लोग ये 5 से 6 और 10 से 16 वर्ष वाली डोज भूल जाते हैं और नहीं लगवाते हैं।
जी,
तो ये हेल्थ वर्कर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अवेयरनेस करे कि ये डोज़ भी आपको लगवानी चाहिए।
बिल्कुल।
फिर ये गर्भवती महिलाएँ जब वो टेस्ट अपना रूटीन चेकअप के लिए आती हैं, अगर वो हॉस्पिटल में रूटीन चेकअप के लिए आ रही हैं तो उनको टीटी की दो खुराकें दी जाती हैं। पहले आरंभिक गर्भावस्था में और दूसरे एक महीने पश्चात मतलब पहले चौथे या पाँचवें में लगा चौथे और छठे, ऐसे करके दो बार टीटी की डोज लगाई जाती है। तो जो कुछ फीमेल ऐसी होती हैं जो कि लास्ट मोमेंट पर जाकर हॉस्पिटल जाती हैं तो अगर तब भी अपने पास के हेल्थ सेंटर से उन्हें टीटी की डोज लगवा लेनी चाहिए,
अच्छा ये जानकारी तो गर्भवती महिला के संदर्भ में जो हमारे हेल्थ वर्कर्स हैं उनको खासतौर से होनी चाहिए।
होनी चाहिए, क्योंकि महिलाएँ घर में ही रहती हैं और वो हमेशा अपनी जब डिलीवरी का टाइम होता है तभी घर से बाहर जाती हैं। और कई बार तो गाँव में ऐसा भी होता है कि महिलाएँ अपनी जो प्रसव प्रक्रिया है उसको घर में ही करा लेती हैं। तो ऐसे में उनको ये ध्यान रखना चाहिए कि उन्हें टीटी का इंजेक्शन लगवाना है।
नहीं, उनको तो ध्यान रखना है, वो तो रखेंगे ही, लेकिन मेन जो वर्क है वो हेल्थ वर्कर का है।
बट हेल्थ वर्कर को ध्यान, वो हेल्थ वर्कर का है कि हम्म, कि वो ध्यान रखे और वो उनको याद कराता रहे कि उनको टीटी का इंजेक्शन लगवाना है,
ये जॉब जो है हेल्थ वर्कर का है। तो तो ये जो है इम्पोर्टेंट शेड्यूल ये हमारे हेल्थ वर्कर को पूरी तरह से पता होना चाहिए।
पता होना चाहिए।
इसके पश्चात ये एक ऐसा शेड्यूल है राष्ट्रीय टीकाकरण सारणी। ये जो हमने अभी बताया था उसका डिटेल है, जो कि किसी भी गवर्नमेंट वेबसाइट पर या पीएचसी में आप जाएंगे तो ले सकते हैं।
हम्म,
तो जो हेल्थ वर्कर हैं वो इस तरह का शेड्यूल पीएचसी से भी प्राप्त कर सकते हैं। जो सरकारी अस्पताल हैं, बिल्कुल चार्ट उनके पास तो होना ही चाहिए।
मतलब हम्म, उनके पास ये चार्ट होना चाहिए और, और उन्हें याद भी होना चाहिए ये पूरा का पूरा चार्ट
बिल्कुल बिल्कुल, उन्हें समय समय पर, ताकि इसको पूरी तरह से वो अप्लाई कर सकें।
अप्लाई कर सके,
अच्छा, हेल्थ वर्कर्स को ये सारी जानकारी इसलिए भी होनी चाहिए कि कोई भी बड़ी बीमारी से यदि गंभीर कोई खतरा होता है तो उस खतरे को पहले से पहले उसको प्रिवेंट किया जा सके, उसे
प्रिवेंट कर ले। हम कहते भी हैं कि prevention is always better than cure, कि मतलब आपने रोग की रोकथाम ज़्यादा ज़रूरी है।
या।
रोग की उत्पत्ति होगी तब तो इलाज करना ही है, मगर रोकथाम उत्पत्ति से ज़्यादा ज़रूरी है।
और जैसा कि बताया बीच बीच में कभी कभी ऐसा कुछ नहीं है, जो हेल्थ वर्कर्स हैं वो समय समय पर उनको ऐसी जानकारी दे सकते हैं, जैसे कि आपका घर में कुछ औषधियाँ लेकर के और छोटी मोटी बीमारियों से वैसे भी बचाव किया जा सकता है।
बच्चे जैसे अभी
जैसे कि आपका बहुत ज़्यादा लोगों को बरसात का जैसे सीज़न होता है।
हाँ वर्षा ऋतु का सीज़न है तो इस टाइम कफ कोल्ड, इस टाइम एक्चुअली में आपकी इम्यूनिटी वैसे ही बहुत कम होती है, इसीलिए जिन लोगों की इम्यूनिटी कम होती है वो रोगों की चपेट में आ जाते हैं।
जी।
आप देखिए एक ही घर में चार लोग होते हैं जिसमें दो बीमार होते हैं और दो एकदम हेल्दी रहते हैं।
तो उसमें यही है कि इम्यूनिटी, अगर आपकी इम्यूनिटी अच्छी है, वो स्ट्रांग है, तो आप रोगों की चपेट में नहीं आएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आपको तुलसी का सेवन इस सीज़न में ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए।
करना चाहिए।
तुलसी को आप पानी में उबाल के लें, तुलसी को आप चाय में डाल के लें, और तो और अगर आपके घर के आसपास पानी इकट्ठा होकर मच्छर हो जाता है तो तुलसी के जो बीज होते हैं उनको आप उस पानी पर डाल देंगे तो वो उनके लार्वा तक को डेवलप नहीं होने देती, मच्छर तो बहुत दूर की बात है। तो मतलब तुलसी इतनी बीज है, हाँ, आप रुके हुए पानी पे डाल दीजिए
यानी तुलसी का जो सीड होता है वो सीड को ले लें, रुके हुए पानी में डाल दिया जाए। अब जैसे कूलर वगैरह में या कहीं जैसे पानी भरता है घर पर, तो उसमें तुलसी के बीज डाल सकते हैं।
तो वहाँ पे हाँ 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 पॉन्ड है, कुछ भी है, हम्म हाँ, उसको ऊपर ऊपर डाल दीजिए तो एक ऐसी लेयर बन जाएगी कि मच्छर के अलावा जो उनके लार्वाज हैं वो भी डेवलप नहीं होंगे। जब लार्वा ही डेवलप नहीं होगा तो मच्छर तो बिल्कुल आएंगे ही नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए ये बहुत इम्पोर्टेंट बात जो है डॉक्टर रजनी जी ने बताई कि जो अगर आपके यहाँ, और अक्सर ऐसा होता है कूलर में कई बार सात सात आठ आठ दिन तक पानी भरा रहता है तो उसमें लार्वा जो है कई बार डेवलप कर जाते हैं। हालांकि ये कहा जाता है कि दो दिन में तीन दिन में उसका पानी जो है वो चेंज हो जाना चाहिए, लेकिन यदि आप नहीं कर पाते हैं तो ऐसी स्थिति में ये बहुत इम्पोर्टेंट आपने बात बताई कि वो निश्चित रूप से तुलसी के बीज उसमें डाल दें तो वो लार्वा डेवलप ही नहीं हुआ।
बदलना चाहिए, डेवलप ही नहीं हो।
लेकिन इसके साथ यदि मिट्टी का तेल या थोड़ा सा पेट्रोल का थोड़ा सा ये बूंदें डाल दी जाएं तो उससे भी इस पर काफ़ी फ़र्क पड़ता है और इससे बचाव भी होता है।
हम्म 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 बचाव भी हो जाता है।
बिल्कुल। तो इसके साथ जैसे कफ का खांसी और कुछ चीज़ें ऐसी हैं उनसे हल्का फीवर हो जाता है, जैसे आजकल जो जो समय चल रहा है उसमें, तो उससे कैसे निपटा जा सकता है?
हम्म अगर खांसी है तो आप उसमें आप तुलसी ले सकते हैं, काली मिर्च ले सकते हैं और थोड़ा अदरक मिक्स करके आप उसको उबाल कर उसका काढ़ा बना के दिन में दो तीन बार। और अगर आपके घर के आसपास गिलोय उग रहा है तो गिलोय का कभी पत्र ना लें। अगर गिलोय इस्तेमाल करने के लिए कहा जाता है तो उसका मतलब गिलोय के पत्र से नहीं है। गिलोय का जो तना होता है उसे तोड़कर अच्छे से धोकर, ये जो मैंने काढ़ा बनाया है बताया है, तुलसी, काली मिर्च, अदरक और गिलोय, इसको आप बहुत अच्छे से उबाल लें।
देखिए सबसे बड़ी चीज़ ये है कि आपने जो बताया बहुत अच्छा है, लेकिन होता क्या है कि लोगों को जानकारी में नहीं होता। आपने बताया कि तुलसी, तो तुलसी कितने पत्ते उसमें लिए जाएं, सबसे पहले उनको ये जानना बहुत ज़रूरी है और इसको सामान्य जन भी इस्तेमाल करेंगे, ना कि केवल हेल्थ वर्कर।
हाँ, आप
तो उनको ये जानना चाहिए कि कितनी कितनी मात्रा जो है उसको लें और कैसे उसको बनाएं।
कि कितनी क्वांटिटी लेनी है, हाँ मात्रा आप
मेथड बहुत आवश्यक है।
मैं आपको बताती हूँ कि आप एक दिन के लिए उसे बना सकते हैं। रोज़ आप फ्रेश बनाएंगे तो अगर आपको एक दिन के लिए बनाना है और दो लोग हैं आपके घर में जिन्हें पीना है उस काढ़े को, तो आप दो ग्लास पानी ले लें, उसके अंदर पाँच से सात तुलसी के पत्र, और कोशिश करिए वो फ्रेश हों, पुराने ना हों। आप सबके घर में तुलसी लगी होगी, पाँच से सात पत्ते तुलसी के ले लें, तीन से पाँच, तीन या पाँच ले सकते हैं, वो आपकी उस पर डिपेंड है। कुछ लोग होते हैं जो काफ़ी ज़्यादा काली मिर्च अवॉइड करते हैं, वो कहते हैं काली मिर्च खाने से हमको गर्मी लगती है, तो ये आपकी अपनी प्रकृति है। अगर आपको बहुत ठंड लग रही है तो आप पाँच काली मिर्च ले सकते हैं और अगर आपको बहुत गर्मी जैसा फील हो रहा है तो आप तीन काली मिर्च भी डाल सकते हैं। और छोटा छोटा सा कटा हुआ अदरक और गिलोय की एक लंबी तीन से पाँच सेंटीमीटर के आसपास एक तना तना ले लें, उसको छोटे छोटे पीसेस में काट लें, धो लें और दो ग्लास पानी में इन सबको डालकर ढक कर, मैं बार बार कहूँगी कि खुले में ना उबालें, इसको आप तब किसी भी प्लेट से ढक कर उबालें। आप इसे उबाल दीजिए, जब ये उबल कर एक ग्लास रह जाए दो ग्लास से, तब इसे आप छान कर रख लें और एक चौथाई एक चौथाई इसके मतलब चार डोजेस बना लें और इन चार डोजेस को दो लोग सुबह शाम दो बार लें और अगर आपको आराम मिलता है तो ऐसा ही आप अगले दिन के लिए बना सकते हैं, मगर फ्रेश बनाएं, बनाकर फ्रिज में ना रखें, एक दिन का एक ही दिन में ख़त्म कर दें।
हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात बताई आपने। और निश्चित रूप से जो आजकल चूँकि रेनी सीज़न चल रहा है, ऐसे सीज़न में तो इस तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं। वैसे भी जैसे फीवर होता है और फीवर किसी और भी कारणवश होता है या थकान से भी होता है, तो यदि आप हल्का सा गर्म पानी, गुनगुना पानी भी ले लेते हैं और साथ में यदि जैसा आपने बताया कि इस तरह की डोज भी बना करके लेते हैं तो उससे बड़ा आराम मिलता है।
तो भी वो हाँ, ये आपको बहुत रिजेनरेटिंग हो जाएगा। अगर ज़रूरी नहीं है कि आपको खांसी जुकाम बुखार हो तभी आप ये काढ़ा लें, आप इस रेनी सीज़न में इसको पी सकते हैं, ये आपको बहुत मदद करेगा।
बिल्कुल। हाँ, और ये बहुत अच्छी सलाह जो है ये आप दे सकते हैं कि वर्षा के दिनों में ख़ास तौर से जो पानी के द्वारा बहुत सारा संक्रमण होता है तो उससे बचने के लिए आप गर्म पानी उबाल कर पिएं। आइए हम बात करते हैं औषधियों द्वारा रोकथाम। कुछ ऐसी बीमारियां हैं जिनको हम उनके लिए औषधि निश्चित हैं और उनका उपयोग करके उनको रोका जा सकता है। तो ये हम यह सारणी देखें, यहाँ पर बीमारी का नाम, फैलने का तरीका क्या है और कौन सी औषधि उसको निश्चित की गई है। तो इसमें कुछ मुख्य बीमारियों की बात हम करें तो तपेदिक है, जैसे तपेदिक को टीबी कहते हैं, वैसे टीबी के नाम से सभी ज़्यादातर जानते हैं, समझते हैं।
हाँ, ये ट्यूबरक्लोसिस है।
बिल्कुल, ट्यूबरक्लोसिस के नाम से भी लोग जानते हैं।
हाँ,
और फैलने का जो तरीका है वो आ, कोई भी संदिग्ध पर्सन जिसको टीबी है और वो आपके संपर्क में आता है और ज़्यादा संपर्क में आपके रहता है, आप ज़्यादा उसके साथ खान पान में किसी न किसी तरह से उसके साथ में हैं, तो निश्चित रूप से आपको ये बैक्टीरिया आकर के टीबी का रोग से इन्फेक्ट कर देता है।
हम्म, ये आपको संक्रमित करेगा ही करेगा।
बिल, बिल्कुल करेगा निश्चित रूप से। और यही कारण है कि एक फैमिली में एक किसी भी पर्सन को जिसको ट्यूबरक्लोसिस होती है, यदि उसको ट्यूबरक्लोसिस हो जाती है तो वो किसी दूसरे पर्सन को परिवार में और उससे और दूसरे पर्सन, तीसरे पर्सन को भी इसी तरह से परिवार में फैल जाती है।
तो उस दूसरे ना हो
तो कई बार देखा गया है कि पूरा परिवार जो है इन्फेक्टेड हो जाता है।
हो जाता तो इसके लिए फिर ये प्रोफाइलेक्टेड औषधिज हैं जो कि मतलब हमको लेनी चाहिए जिससे कि जो और लोग हैं वो इससे बचाव हो सके।
जी बिल्कुल, बचाव उनका हो सके, उससे बच सकें।
हाँ तो ये आइसोनाजाइड ली जाती है।
तो तपेदिक के लिए हाँ आइसोनियाजाइड, हाँ बिल्कुल,
आइसोनाजाइड ली जाती है कि ये प्रोफाइलेक्टिक औषधि है कि अगर आपके घर में किसी को हो गया है तो आप कैसे इससे बच सकते हैं, इसके लिए ये सारी औषधियाँ हैं।
हाँ और ये भी बता दें कि इसके लिए टीबी के लिए तो ख़ास तौर से सरकार ने बहुत अच्छा अभियान चलाया हुआ है।
डॉट चलाया हुआ है, डॉट्स, तो आप डॉट्स केंद्र में जाइए।
डॉट्स, हाँ डॉट्स में हम देखें तो उस यदि किसी को भी ट्यूबरक्लोसिस है तो इसको पूरी तरह से समाप्त करने के लिए सरकार ने ये प्लान चलाया है डॉट्स के माध्यम से। आप अपनी लगातार दवा को जारी रखें, ध्यान रखें कि ट्यूबरक्लोसिस की दवा यदि शुरू हो गई और बीच में जो कोर्स आपने बंद कर दिया तो वो दोबारा से बैक्टीरिया जो है उतने टाइम के लिए रेजिस्टेंट हो जाएगा और आपको बड़ी समस्या होगी।
हम्म,
यदि आप दोबारा दवा शुरू करेंगे फिर पूरा कोर्स करना पड़ेगा, उससे भी हैवी दवा आपको लेनी पड़ती है।
हम्म, मैं पूरा कोर्स के हाँ हाँ कोर्स के अलावा मैं आपको सॉरी आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, मैं ये जितने भी लोग सुन रहे हैं जो हेल्थ वर्कर हैं, मैं उनको बार बार ये बताना चाहूँगी कि जो भी टीबी का पेशेंट ट्रीटमेंट ले रहा है, आप उसे बार बार ये बताइए कि वो अपने ट्रीटमेंट को ना छोड़े, क्योंकि अगर वो अपना ट्रीटमेंट छोड़ देता है तो उसकी बॉडी इम्यून हो जाती है, फिर इसको उसको इन किसी भी दवाइयों से असर नहीं होता है, फिर बहुत मुश्किल हो जाता है उस पेशेंट को ट्रीट करना।
तो इसमें जी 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 नहीं होता है। और अच्छा, शायद यही कारण है डॉक्टर साहब कि जिनकी वजह से जो मौतें हो जाती हैं ट्यूबरक्लोसिस में, तो उसका एक जो मुख्य कारण है वो ये आता है कि किसी भी कारण वो अपनी जो दवा है उसको बीच में छोड़ देते हैं, उस दवा की वजह से, छोड़ने की वजह से उनकी ख़त्म हो जाती है।
हम्म। वो यही है, छोड़ देते हैं, उनकी इम्यूनिटी ख़त्म हो जाती है।
बिल्कुल।
तो
नेक्स्ट है हमारा डिप्थीरिया। डिप्थीरिया भी संपर्क में किसी के जैसे ही आते हैं तो वो हो जाता है, और इसके लिए जो औषधि है वो एरिथ्रोमाइसिन।
वो एरिथ्रोमाइसिन है, इसमें दी जा हम्म,
बिल्कुल। टिटनेस नेक्स्ट है। टिटनेस तो ऐसा है जैसे किसी को चोट लग जाती है और घाव के संपर्क में जैसे ही कोई भी बैक्टीरिया आता है तो टिटनेस होने की संभावना टेटनाई से, और
लगते लगते तभी हम कहते हैं विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आप टिटनेस का इंजेक्शन लगवा लीजिए।
इंजेक्शन लगवा लीजिए।
हम्म,
बिल्कुल, तो ये सलाह हमेशा देनी चाहिए। यदि कहीं कोई चोट लग गई है, घाव हो गया है तो टीटी तथा एरिथ्रोमाइसिन, हाँ ये जो है हमें ले लेना चाहिए।
ज़रूर लगवाना चाहिए। एरिथ्रोमाइसिन लेना चाहिए।
मलेरिया में ये तो आजकल सभी जानते हैं, बहुत ही, हाँ हाँ बिल्कुल, क्लोरोक्वीन जो है वो ऐसी औषधि है जो हम लेते हैं।
क्लोरोक्विन
और मेनजोकोम कोकस जो है ये भी इसमें आसपास के संपर्क में आने से ये भी होती है, और सिप्रोफ्लोक्सासिन इसमें ली जा सकती है।
मेनिंजोकोकस जो है एक डिजीज़ है जो के संपर्क से होता है और इसमें सिप्रोफ्लॉक्सासिन ली जाती है।
तो ये औषधियाँ मुख्य रूप से जो ऐसी बीमारियाँ हैं जिनमें इनको हम ले सकते हैं, तो हेल्थ वर्कर्स को ये जाननी चाहिए। तो मुझे उम्मीद है कि ऐसे कार्यक्रम के माध्यम से जो आप देख रहे हैं और आपने अपनी बुक में भी पढ़ा है, आप इसके माध्यम से रोगों का बचाव कर सकते हैं और जो रोग हो भी गए हैं उन पर एक लगाम लगा सकते हैं, उनको रोकथाम करके।
रोकथाम कर सकते हैं।
ये बहुत इम्पोर्टेंट है और मुझे लगता है कि आपको बहुत महत्वपूर्ण जानकारी ये ज़रूर जाननी चाहिए, क्योंकि हेल्थ वर्कर्स हैं तो समाज में हेल्थ है। हेल्थ वर्कर्स से हेल्थ और डॉक्टर्स जो है वास्तव में जीवन देने वाला माना जाता है। लेकिन मैं फिर एक बार कहता हूँ कि हेल्थ वर्कर्स एक तरह से बैकबोन है हमारे इस सिस्टम के बीच।
सिस्टम, हेल्थ सिस्टम की।
हाँ, और ये बैकबोन यदि नहीं है तो समझिए कि बड़ी भारी संख्या में नुकसान, जान माल हानि सब हो सकती है।
इस बैकबोन का स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये शरीर ही नहीं चलेगा।
बिल्कुल, तो बहुत आवश्यक है।
तो इसलिए इसको स्ट्रॉन्ग करना ज़रूरी है।
तो डॉक्टर रजनी जी, मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद प्रदान करता हूँ। आप हमारे साथ आए स्टूडियो में और ये आपने महत्वपूर्ण जानकारी दी।
धन्यवाद।
आप सभी को भी दोस्तों इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, नमस्कार।
जी, नमस्कार।